इस समय चिल्ला बाजार में वापस जो है कलस यात्रा आती हुई यह देख सकते हैं आप आवाज यहां सुनते हैं जैस्री राप यहां पर जो आवाज नहीं आ रही है यह देख सकते हैं इस समय आप उत्तर के बाजा जिला और हमारे चिल्ला चेत्र की तस्वीरे देख रहे हैं कलस यात्रा वापस साधी मौतनपूर वाइपास से और जहां से सुर्वात हुई थी प्रारंब हुआ था डाल पगले से वहीं पर अधर ही तरफ जो है अब वहीं समापती भी होगी इस समय आप तस्वीरे देख रहे हैं चल्दा बाजार में इस समय दरस यातरा पहुंचूटी है आज की तस्वीरे देखने जैसी हैं और बहुत ही सुन्दर दरस बहुत ही आनंद और छेत्र के जंता आज पुनी दरसे भगवा मैं हो गई है और राम के नाम पर आज यहां पर राम राम जैसी नाम के नारे ही नारे यहां पर लगाए जा रहे हैं जिसके तस्वीरे आप राम जी के भक्त हैं उनके बीच आचुके हैं और उनसे भी बात करेंगे कि उनका कहना क्या है आज कैसा लग रहा है बहुत अच्छा और क्या कहना चाहेंगे यह सबसे अच्छा कार है भारत वर्ष के लिए जिसे आज राम चनेदी का मंदिर बन के सायार हुआ आज बहुत अच्छा लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है बहुत खुसी हो रही है चिल्ला बाजार से कलस यात्रा है वो यहां से गुजर रही है और दुकंदार है यहां पे चिल्ला के उनसे हम बात कर रहे हैं तो आज सर जो 22 तरीक को राम मजमिर का गाटन होना है 22 जनवरी को हम बढ़ी खुसी के साथ दीपावली मनाएंगे आपके गाउं में आपने क्या तैयारी की है हमारे यहां तैयारी है कि हम हर सो लास के साथ जो है दीपावली के तेवहर मनाएंगे हम मैं ना यहूदी हूँ ना क्रिशियन हूँ मेरी दीपावली मेरा नवर्स मेरा मेरी होली 22 जनवरी 2024 को बनाई जाएगी तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका तो आप देख सकते हैं कि सभी जो गाउं वासी हैं अपने अपने गाउं में कुछ ना कुछ तैयारी करके रखें किर्तन भजन आज जानकारी थोड़ी से लेते हैं देखो यहां पर सर जी है क्या नामें सर आपका राम करपाल सर 22 करेंगे सब कुछ करेंगे तो हम यहां पर इस समय चिल्ला बाजार में हैं और चिल्ला मार्किट की तस्विरें आपको दिखा रहे हैं कापी दिनों से सोच रहे थे पर आज आपको चिल्ला मार्किट की तस्विरें देखने को मिल रहे हैं यह देखिए यह पूरा मार्किट लेन यहां पे चिल्ला बाजा रहें जो है कलस हां तभा तो इस समय कलस यात्र यहां पर निकाले बरों और जो 22 जन्वरी को राम मंदिर का उद्गाटन होना है उसी उपलक्ष में यह आज जो है कलस यात्रा भब कलत यात्रा यहां पे निकाली गई चिल्ला छेत्र में यह देख सकते हैं तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं अब वापसी वहीं पे जो है डांग बंगला है जहां पे उन से 4 किलो मिटर का सफर हो चुका है अभी तक यहां पे और भी यहां लोग है उन से भी हम कुछ जानकारी लेंगे क्या नाम है सरे आपका आपको तश्वीरे दिखाएंगे देखिए बजा रहे है और चलते फिरते लोगों से भी हम बात करेंगे और उन से कुछ न कुछ जानकारी इसी तरह से लेते रहेंगे और बात करते रहेंगे ताकि उनका भी उनसे भी हालचाल जानना जरूरी है कि आखिर उनका कहना क्या है बने रहिएगा आज आपको यहां की पूरी तश्वीरे दिखाने वाले हैं यह आग देख सकते हैं और क्ला सियत्रा काफि आगे चुकिए है यहां पर यह देख सकते हैं सब ही जो आए राम जी के भक्त जण है सब यहां पर देखने के लिए यहां लगी हुए यहां पर यह सब्दी मंढी मार्की डरे और यहां क्या नापी जलाएंगे जरूर जलाएंगे तो सबसे बड़ी दिवाली 22 जन्मरी को मनाई जाएगी पूरे देश में आगे बढ़ते हैं और इस समय यह देख सकते हैं सर जी है यहां पर क्या नाव है सर राजा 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 आज कैसा लग रहा है अच्छा बहुत अच्छा लग रहा है साब जैसरी राम जी कोई बात नहीं है हमारे राम जी के भकते उनकी आवाज बहुत जोरदार है तो जैसरी राम सभी के मुख पे आज जैसरी राम पर यहां जो लोग है बजार में मिलते हैं उनका भी हाल चाल लेना बहुत जरूरी है देखो क्या ना में सर्ट कैसा लग रहा है आज बहुत बढ़ी हां मजा रहा है यहां पर हमारे जो दुकंदार है देखो चिल्ला चेत्र के उनसे भी देखो यहां पर माताय बहने सभी हैं और आज इनका हाल चाल जानना भोज क्या बढ़ी है लग रहा है आज बढ़ी हो जाने अचा वहां जाएंगे और क्या यह बहुत बढ़ी बात है और बहुत अच्छी बात है बहुत बहुत दन्यमद आपका आगे बढ़ते हैं और आज आपको चिल्ला की तस्वीरे इस समय दिखा रहे हैं और देखो पसीना पसीना हो गया है चलते चलते अब आगे बढ़ते हैं क्या नाम है सरपका क्या नाम है दोरेलाग क्या कहना चाहेंगे आज के दिल बढ़ते हैं और जो कलस यात्रा में सामिल है उनकी तस्वीरे तो हम दिखाई रहे हैं जो लोग यहां पर देखने वाले हैं उनसे भी बातचीत करना बहुत जरूरी है देखो भाईया यहां पर खड़े हैं क्या ना किस और जी आज कैसा लग रहा है बहुत अच्छा लग जाए है अब इस जन्वरी को गाटन मंदिर का उस दिन आपके तयारी हो रही है किर्थन भजन देख सकते हैं कि हर गाम के लोगों से भी हम जानकारी लेंगे अब यहां पर देखो लोगों को ठंडी लग रही हमको पस सब्सक्राइब निकलता है तो सभी हमारे यहां चिल्ला छेत्र के सभी रहने वाले हैं बहुत अच्छा कारक्रम रहा आज का राम नौमी की तरह आज भब यात्रा निकली जिस पर पूरे गाउं और समस्थ छेत्र वास्तियों ने अपना अपना सहयों को प्रद्यान किया इ इसके बाद अब मतुरा की बारी है बहुत बहुत धन्यमत आपका आगे बढ़ते हैं इस समय यहां पर चिल्ला छेत्र के जो भक्तगण है वो यहां पर आरती करते हुए क्योंकि यहां पर जो राम जी की और लच्मर जी शीता जी की मूर्तियां यहां विराजमाने यह चिल्ला छेत्र में आरती की तस्वीर है इस समय आपको दिखा रहे हैं हम चैनल के माध्यम से और बने लही एगा कलस जयात्रा चिल्ला जो मार्किट है वहां पर ठेहरी हुए हैं क्योंकि यहां आरती करते हुए सवी राम जी की आरती है und बाल का लगार है और राम जी और लच्मर जी और सीता जी यहां भी राजमान है अउनी की जहां पर आरती लोग कर रहे हैं इसकी तस्मिले ही समय आप देख रहे हैं यह आप देख सकते हैं